नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। ये दिनांक ग्यारह पाँच दो हज़ार बाईस को ये नोटिस जारी किया गया है और ये नोटिस है दोस्तों, आप रिम्स रांची अंतर्गत परिचारिका श्रेणी ए के पद पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा 2022 जो कि नियमित यानी रेगुलर और बैकलॉग जो वैकेंसी था उसी के संबंध में एक नोटिस जारी किया गया है, जो कि आवश्यक सूचना दो है। इससे पहले जो था उसमें डेट एप्लीकेशन फॉर्म का डेट में जो डिले किया गया था वो नंबर वन था और ये दूसरा है। और इसमें कुछ बदलाव किया गया है दोस्तों, संशोधन किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। रिम्स रांची अंतर्गत परिचारिका श्रेणी ए पद पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा 2022 नियमित बैकलॉग भर्ती, ये विवरणिका में कंडिका पाँच को निम्नलिखित संशोधित किया जाता है। अब विवरणिका और कंडिका में क्या था आप देख ले देख लीजिए। देखिए, इसमें क्रम संख्या एक यानी एक है जो परिचारिका श्रेणी ए में इसका वेतनमान जो है दोस्तों इसमें अब कर दिया गया है पे मैट्रिक्स लेवल सेवन और इसका सैलरी चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच आपका सैलरी किया गया है। और इसमें न्यूनतम शैक्षणिक जो योग्यता है इसमें अब मांगा गया है कि BSc nursing BSc nursing from an Indian nursing council से होना चाहिए, या तो फिर Jharkhand state nursing council recognise university और institute for BSc post certificate, post basic BSc nursing from an Indian nursing council और state nursing council, state nursing council recognise institute और यूनिवर्सिटी। तो दोस्तों इसमें जो बदलाव किया गया है वो बेसिकली इन्हीं जो एक पे मैट्रिक्स लेवल में और दूसरा जो है दोस्तों आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, जो कि और इसमें जो आपका साथ ही जो एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, जिसमें आप देख सकते हैं नंबर टू वाला जो पॉइंट है कि diploma in general nursing midwifery from an Indian nursing council, state nursing council, recognise university board और काउंसिल। और इसमें जो है कि two year experience in minimum fifty bedded hospitals after acquiring the education qualification mention above, यानी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद कम से कम 50 बेड वाला किसी भी हॉस्पिटल्स में अगर आप एक्सपीरियंस है दो साल का तो ही आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो ये आपका मेंशन कर दिया गया है जो कि पहले नहीं था दोस्तों। तो ये है दोस्तों JSSC के द्वारा एक आवश्यक सूचना जारी किया गया है रिम्स अंतर्गत जो परिचारिका श्रेणी ए पदों पर भर्ती होगा उसको लेकर। तो दोस्तों इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट्स यानी JSSC से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो दोस्तों से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.